दमपद गाथा कथा नंबर 111 यह 111 यह खाडू कॉंड़ई की कथा है खाडू कॉंडई थेर थेर की एक वार खाडू कॉंडई थेर जंगल में विपस्ना करने के बाद भगवान बुझ से मिलने लिए जा रहे थी रास्ते में एक परवत मिला उचा तो उन्होंने सोचा के थोड़ा यहाँ विपस्ना साधना कर ली जाए वो वहाँ परवत पे उचाई के स्थिर पे जाके और ध्यान साधना के लिए बैठ गए वही रास्ते से एक लुटोरों का गैंग आ रहा था सहौँ आ रहा था और वह काफी ठके वे थे क्योंकि उन्होंने रात में लूट पाट की तो उन्होंने भी वह परवत देखा और उन्होंने सोचा कि उचे परवत पे आराम से थोड़ी देर सो जाते हैं जब वहाँ वो पॉँचे और तो वहाँ जाके उन्होंने देखा कि एक जो ठेर है यानि एक जो भिक्कू है वो वहाँ ध्यान में इस्थित हैं उन्होंने अपना माँ सामान रखा कटपट की आवाज से जो खाड़ो, कॉंड़ई, भिक्कु थे, उनका ध्यान भंग हुआ, भंग हुने के बाद उन्हें लोगों को देखा, जब लोगों को वहाँ देखा, तो जो चोड़ थे, उन्हें बड़ी जिग्यासा हुई, कि इसके पास में तो कोई सामान भी नहीं ह और दूसी उन्हें जिग्यासा इस बात की हुई, कि यहाँ शांती से बैठा हुआ है, और इसके चेहरे पे बड़ा सुख है, बड़ी सांती है, जबकि हम इतना सामान लूट के लाए हैं, और रोज हम लूट पाट का सो से रहते हैं, हमारे चेहरे फिर भी असांत हैं, हम फ आपके पास को सामान तो है नहीं, हमने अच्छी तरह देख लिया, आपके पास में ये जो कपड़े पैनक हैं, आपने इसके लाबा कुछ नहीं है, सब टटोला हमने, फिर भी आप बिना सामान के सुखी कैसे हैं, जबकि हम तो इतना सामान लेके गहुमते हैं, फिर भी हम बनाते रहते हैं तब उन्होंने बताया कि अगर यह जो सामान है यह सामान जो साथ होता है यह हमारा राग है यह हमारा दोईस है एक वार जो सामान हमारे पास आता है फिर वो सामान हमारे लिए बेका हो जाता है हमें और सामान चाहिए ऐसे हमारी तरशना का चक्र है जो चलता रहता है और हमें और चाहिए और चाहिए और चाहिए और जितना हमें मिलता रहता है हम उतनी की चाहत करते रहते हैं हम इस भावन चक्र में फस जाते हैं और इसमें फसने के बाद में हमें सुखत और दूप की बात है हमें दुखी दुख प्राप्त होता है तो वो पूछते हैं कि इस चक्व से निकलने का तरीका क्या है तो वो कहते हैं जो खाडू कुण रही है कि आपको पवज्जा ग्रहन करनी पड़ेगी तो आपको इसका रहसे इसकी जानकारी सही से मालू होगी क्योंकि मेरे सब्दों बताने से इतना नहीं होता जो पट्टी-पट्टी है वो पूरी तरसे ठीक तरसे जानी जाएगी तो विक्कु सारे जितने भी चोर होते हैं वो विक्कु से प्रात्ना करते हैं कि हमें पवज्जद है विक्कु उनको वहाँ पवजित करते हैं और पवजित करने के बाद में भगवान बुद्ध के पास लेके जाते हैं सारी बात भगवान बुद्ध के संग्यान में आती है तब भगवान बुद्ध ये गाथा जैत्वन में कहते हैं गाथा नमबर 110, 111, 112, 113, 114 और 115 ये लगबग सारी एकसी है इनमें एक की सब्द बदल रहा है कताएं अलग-लग हैं मगर लग-बग सब्द का जो मतलब है वो एकसाही है ये ध्यान देने वाले बात है क्योंकि पहले वाले सब्द के अंदर जो आता था वो आता था सील आता था जिसमें गाथा नमबर 110 में सील वान की बात थी यहाँ पैयावान की बात है यानि के एक दुपैयो है यानि के जिसकी दुष प्रग्या है खराब प्रग्या है खराब समझ है और एक सही प्रग्या है जो गाथा नमर 110 है उसमें सील की बात है एक के दुसील है और एक के सील अच्छे है तो यह कहते हैं यो चै वस सतंग जीव दुस प्रग्या के साथ, जो खराब समझ है, यानि जैसे चोरों की खराब समझ है, चोर लूटते हैं, अच्छी समझ नहीं है, मगर अच्छी समझ क्या है कि लोगों का कल जान करें, उसको अच्छी समझ बोलेंगे, तो समझ तो है, मगर लूटने की है, दुपईया है, दुस चिर्चत थे हैं, एकाहंग जीवितंग सैो, एकाहंग जीवितंग सेो का मतलई है एक ही बार, यानि जो केवल एक ही बार, स््रेश्ठ है जीवित रहना कब 35 स्य जायो, का मतलब ए पईयावान समझदार का जायो माने ध्यानी का यानि ध्यानी का एक वार का जीवन ही जो वो एक इवार जीले सिर्फ ध्यान में समझदारी से वो बहतर है सो साल तक अगर खराब प्रग्या के साथ जीते हैं तो उससे यह गाथा नंबर 111 धन्यवाद आप सभी से यह निविदन है कि अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़नी चाहिए या print में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी part को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने Facebook पे, अपने page पे, अपने Twitter पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं अपनी नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या पर्मिस लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उनी की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ वितना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेनं गच्छाम। संगं सरेनं गच्छाम। तूथियं पी बुद्धं सेनं गच्छाम। तूथियं पी बुद्धं सरेनं गच्छाम। दूतियंपि धम्मंग सर्णंग घच्छामू दूतियंपि संगू सर्णंग घच्छामू बुखियं पी संगं सर्णं कच्छामी तर्थियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी बुद्धं सर्णं कच्छामी तर्थियं पी संगं सर्णं कच्छामी कामेस मिच्छ चरविर्मनी सिख्खाप दिंग स्माधियामी कामेस मिच्छ चरविर्मनी सिख्खाप दंग स्माधियामी कामेस मिच्छ चरविर्मनी सिख्खाप दिंग स्माधियामी